Namskar Dosto, welcome to Success Drift. किसी ने सच ही कहा है कि अगर आपको करोड़पति बनना है तो आप करोड़ों लोगों की समस्या का हल ढूंढिए, और अगर आपको अरबपति बनना है तो आप अरबों लोगों की समस्या का समाधान ढूंढिए। और आज ऐसे कई व्यक्ति हैं जिन्होंने करोड़ों लोगों की समस्या को दूर किया है और आज दुनिया के सबसे बड़े करोड़पतियों के लिस्ट में आते हैं। और आज हम बात करने वाले हैं cyrus poonawalla के बारे में, जिन्होंने भी करोड़ों लोगों की समस्या को दूर किया है और बन गए भारत के छठे सबसे अमीर व्यक्ति, जिनकी रियल टाइम नेटवर्थ है लगभग 15 बिलियन यूएस डॉलर है। cyrus poonawalla की खास बात यह है कि उनके सपने केवल उनके तक सीमित नहीं है, लेकिन उनके सपनों में तमाम लोगों का भी सपना और उनके लिए कुछ भला करना भी शामिल है। बस यही बात उनको दूसरे लोगों से अलग करती है। cyrus poonawalla को भारत के वैक्सीन किंग के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि cyrus poonawalla poonawalla group के अध्यक्ष हैं, जिसमें Serum institute of India भी शामिल है। Serum institute of India India की बायोटेक और फार्मास्यूटिकल कंपनी है, जो दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सीन निर्माता है। cyrus poonawalla का जन्म एक पारसी परिवार में 1941 में हुआ था। उनके पिता घोड़े का अस्तबल चलाते थे और हॉर्स रेसिंग भी करवाते थे। 1966 में इन्होंने पुणे विश्वविद्यालय के Vihan Maharashtra college of commerce से ग्रेजुएशन की डिग्री प्राप्त की। और जैसा कि कहते हैं कि अगर कुछ अलग करना हो तो सोच भी दूसरों से अलग होनी चाहिए, शायद इसीलिए cyrus poonawalla आज इस मुकाम पर हैं। उनका आइडिया हमेशा से ही दूसरों से अलग रहा था। cyrus poonawalla को यह पता था कि आने वाले दिनों में हॉर्स रेसिंग से ज़्यादा कार रेसिंग होने वाली है, और इसी सोच के साथ पूनावाला ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर 120 डॉलर में एक मॉडिफाइड जैगुआर तैयार किया। लेकिन उनका यह प्लान असफल रहा, क्योंकि उनका मानना था कि कुछ ऐसा किया जाए जिससे कि करोड़ों लोगों की समस्या दूर हो सके, और ये कार रेसिंग से ऐसा कुछ नहीं होने वाला। तो एक दिन उन्होंने देखा कि उनके कुछ रिटायर घोड़े हॉकिन इंस्टीट्यूट को दे दिए जाते हैं। तो उन्होंने वहाँ के एक डॉक्टर से पूछा कि ये इंस्टीट्यूट इन घोड़ों का क्या करते हैं। तो डॉक्टर ने बताया कि ये हॉकिन इंस्टीट्यूट इन घोड़ों के सीरम से वैक्सीन बनाती है। ये बात सुनकर उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम खुद का सीरम वैक्सीन बनाएं। इसलिए उन्होंने अपने स्टड फॉर्म के घोड़े के सीरम के जरिए सस्ती वैक्सीन बनाने का सपना देखा। हालांकि सीरम वैक्सीन पहले से भी बनाई जाती थी, लेकिन वो काफ़ी महंगी होती थी और जिससे आम लोग उस वैक्सीन को नहीं ले पाते थे। ज़्यादा लोगों की मदद करने के लिए cyrus poonawalla ने 1966 में Serum institute of India की स्थापना की, जहां पर उन्होंने 10 डॉक्टर और साइंटिस्ट हॉकिन इंस्टीट्यूट से हायर किए। तकरीबन 2 साल के बाद इन्होंने एंटी टेटनस सीरम बना लिया। जैसे ही cyrus poonawalla ने एंटी टेटनस की सीरम बनाई, उसके बाद ही इनकी किस्मत चमक उठी, क्योंकि कुछ साल बाद ही इनको सरकारी हॉस्पिटल्स में वैक्सीन सप्लाई करने का कॉन्ट्रैक्ट भी मिल गया। और आज इनकी कंपनी कई जीवन रक्षक वैक्सीन बनाती है, जो कि 140 देशों में एक्सपोर्ट की जाती है। उनमें से है DTP, anti snake venom syrup, diphtheria, tetanus, measles, R hepatitis B, mumps, rubella मुख्य रूप से बनाई जाती है। cyrus poonawalla की इस कोशिश से 50 करोड़ बच्चों और उन और बड़ों को सस्ती वैक्सीन मिल पाई। Serum institute of India की बदौलत ही 80 के दशक में काली खांसी जैसी बीमारियों से लड़ने की क्षमता हासिल हो पाई। इसके लिए cyrus poonawalla को 2005 में पद्मश्री का अवार्ड भी मिला। 2011 में cyrus poonawalla के बेटे Adar poonawalla ने कंपनी की बागडोर संभाली और ये Serum institute of India के CEO बन गए। 2020 तक कंपनी दुनिया की सबसे बड़ी वैक्सीन मैन्युफैक्चर बन गई थी, जो हर साल लगभग डेढ़ बिलियन वैक्सीन बनाती है। cyrus poonawalla का यही सीरम इंस्टीट्यूट एस्ट्राजेनिका और ऑक्सफोर्ड के साथ मिलकर भारत में कोविड वैक्सीन बना चुका है, जिसका नाम कोविशील्ड है और भारत में कोविशील्ड वैक्सीन का टीकाकरण भी शुरू हो चुका है। तो देखा दोस्तों, कैसे एक सही सोच और कुछ बड़ा कर दिखाने का जज्बा cyrus poonawalla को घोड़े के अस्तबल से भारत के सबसे अमीर व्यक्तियों के लिस्ट में लेके आ गया। तो इसलिए आप भी कुछ ऐसा करिए जिससे कि आपका तो भला हो ही, साथ ही साथ दूसरों का भी भला हो जाए। और अगर आप अभी कुछ भला करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं ताकि उनका भी भला हो जाए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। लाइक करें अगर वीडियो काम की लगी हो तो, और कमेंट करके बताइए कि मैं और कौन से मेंटर और बिजनेस के बारे में वीडियो बनाऊं। और शेयर करें इस वीडियो को उन लोगों के साथ जिन्हें बिजनेस में इंटरेस्ट हो या जो कुछ बड़ा करना चाहते हो लाइफ में। और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को हर संडे ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। और बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें, वरना आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा और आप वीडियो मिस कर दोगे। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक या इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो हमारे पेज Success Drift को फॉलो और लाइक करना मत भूलिएगा। और फाइनली थैंक्स फॉर वॉचिंग।